तुमको प्यार करने का समझ है तो इतना भी समझ होना चाहिए नहीं कि तुम आगे वाले इंसान को पैसा क्यों दे रहे हो? तुम्हारे माँ बाप से बढ़ के है वो? नहीं ना, माँ बाप से बढ़ के कोई नहीं है ना, तो क्यों देना किसी को पैसा? और 9 लाख रुपए मायने रखता है। प्यार नहीं कहेंगे इसको, सिर्फ यही बोलेंगे कि मेंटली खेला बेला <laughs> इसको जिसको बोलते हैं, और यही बस शरीर का भूख और कुछ नहीं, इसको प्यार नहीं बोलेंगे। तो वो प्यार नहीं होगा, वो बस खेला बेला होगा। <laughs> कि सारे लोग फेवर में लड़की के होते हैं, बट ऐसा नहीं है। मैं गलत और गलत को गलत बोलूँगी, सही को सही बोलूँगी। यहाँ लड़का बेचारा बिल्कुल सीधा साधा सा, उसको ज़बरदस्ती शादी करवा।
शादी तो बहुत देखे होंगे, लेकिन इक्यावन लाख का दूल्हा और इक्यावन लाख रुपया दहेज मांगा जाता है। उसके बाद जो है जबरन शादी होता है और शादी जो है टूट जाता है। उसके बाद ससुराल के लोगों की तरफ से इक्यावन लाख दहेज मांगा जाता है, तभी जो है हम पूजा को घर में रखेंगे। और पूजा दिन रात जो है ससुराल के गेट के बाहर खड़ी रहती है। उसके बाद अब जो है हॉस्पिटल गई, हॉस्पिटल के बाद वो कहाँ गई किसी को नहीं पता। इसी पे हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ वायरल जूली राजपूत है, इनसे हम जानेंगे। सबसे पहले आपका स्वागत करना चाहिए।
हेलो, कैसे हो आप लोग? नमस्ते।
तो देखिए ये हमारे साथ जूली राजपूत है, हम बात करेंगे। अच्छा, पूजा का प्यार तो आपने सुना होगा, पूजा गणेश का प्यार
बिल्कुल सुना है और देख भी रही हूँ सोशल मीडिया में, बहुत जल्दी ट्रेंड में आ रहा है, बहुत बहुत ज़्यादा जा रहा है।
अच्छा, ये जो जबरन शादी हुआ इसको आप कैसे देखती हैं?
कैसे देखती हूँ यार, ये तो गलत किया। देखो पांचों उंगली बराबर नहीं होता, और I know कि सारे लोग फेवर में लड़की के होते हैं, बट ऐसा नहीं है। मैं गलत और गलत को गलत बोलूँगी, सही को सही बोलूँगी। यहाँ लड़का बेचारा बिल्कुल सीधा साधा सा, उसको ज़बरदस्ती शादी करवा दिया। और लड़की को भी गलत नहीं बोलूँगी। अब अंदर का कहानी क्या है वो तो हम लोग को पता नहीं है, हमको तो ऊपर से पता है कि लड़की बोल रही है कि इसको हमने 9 लाख रुपए दिया, फिर लड़की और उसके बाद लड़का का माँ भी बोल रहा है कि हमको इक्यावन लाख रुपए चाहिए तभी वो हमारे घर में एंटर होगी। और यार नॉर्मल सी बात है, तो पैसा हर चीज़ करवाता है देखो, और कुछ नहीं मानेंगे। लव मैरिज पैसा है तो सक्सेस है, पैसा नहीं है तो सक्सेस नहीं है।
लेकिन जिस प्रकार से पंद्रह साल की उम्र से प्यार करना, पाँच साल से प्यार जो है वो चल रहा था, छुप छुप कर मिलना, संडे को मिलना, ऐसा लड़की बयान भी दी है मेरे वीडियो में। और उसके बाद बोल रही थी कि भाभी का जो है हम गहना चुरा के तो नौ लाख रुपया भी दिए। तो इस प्रकार का प्यार को आप कैसे देखती हैं?
<laughs> मैं इस क्या ही बोला जाए बताओ। देखो नौ बात रही 9 लाख रुपए की, तो एक लड़की नॉर्मल फैमिली से अफोर्ड कभी नहीं कर पाएगी। 9 लाख रुपए मायने रखता है। हाँ, 1 लाख रुपए, पचास हज़ार रुपए दिया होगा मानते हैं, बट नो 9 लाख क्यों बोल रही है आप, इसका अंदर का भी कहानी सुनिए, क्योंकि उससे प्यार करती है, उसे शादी करना चाहती है, वो लड़का करना नहीं चाहता है, इसीलिए।
अच्छा, शादी तो हो गया, अब लड़का जो है शादी भी कर लिया, फिर भी कह रहा है कि हम उसको रखेंगे नहीं, फिर लड़का फरार है, तो अब कैसा प्यार हो गया, ये कैसा प्यार है?
तो वो प्यार नहीं होगा, वो बस खेला बेला होगा। <laughs> उसको प्यार नहीं कहेंगे, इसको सिर्फ यही बोलेंगे कि मेंटली खेला बेला <laughs> इसको जिसको बोलते हैं, और यही बस शरीर का भूख और कुछ नहीं, इसको प्यार नहीं बोलेंगे। प्यार तो एक कोमल सी चीज़ है।
मतलब शारीरिक सुख के लिए दोनों मिलते थे,
हाँ बस, और कुछ नहीं। हाँ।
अच्छा, ये बताइए कि जब उन दोनों मिलते थे, उसका शादी भी हो गया, फिर जो है परिवार के सामने आकर पूजा जो है लड़की वो तीन चार दिन तक धरने पे रही, गेट पीटती थी, कभी सास को गाली गलौज देना, ससुर को गाली गलौज देना, ईंटा पत्थर चलाना गेट पे, तो इसको आप कैसे देखती हैं?
देखो, उस लड़की को लगता होगा कि मैं उसके घर जाऊंगी तो मैं खुश रहूंगी, अब मुझे सारी चीज़ें मुझे मिलेगी जो मुझे मिलता रहा उस लड़के से पाँच साल तक, इसीलिए वो लड़की सोच सोच रही होगी या कर भी रही है। I think आप लोग देख रहे होगे कि घर पे घर पीटना, फिर उसकी सास लोग को अफोर्ड करना और फिर पकड़ा हुआ शादी कि बस जाके लड़का को पकड़ा, लड़की को पकड़ा और मांग में सिंदूर भर दिया, तो बस और कुछ नहीं, क्या ही कहें।
चलिए, तो ये देख सकते हैं कि पकड़ौआ विवाह होता है, उसके बाद पूजा जो है फरार है, हॉस्पिटल में भी भर्ती हो गई थी, उसके बाद की कहानी हम बात करेंगे। अच्छा, आप किसको सपोर्ट करती है, गणेश को कि पूजा को?
मैं देखो किसी को सपोर्ट नहीं करती, बस मैं लड़का को भी यही बोलना चाहूँगी, लड़की को भी यही बोलना चाहूँगी, तुम मिडिल क्लास फैमिली से हो तो आपका प्यार कभी सक्सेस हो नहीं पाएगा। और प्लीज़ प्यार को माइंड से मत खेलो, दिल से खेलो। और प्यार करना ही क्यों यार, अपने आप से प्यार करो, अपनी फैमिली से प्यार करो ना, और किससे प्यार क्यों करना है प्यार। जहाँ आपके पेरेंट्स शादी करवाएंगे वहाँ शादी करो, खुश रहो। जहाँ पेरेंट्स करवाएंगे वहाँ खुश रहो, अपने मन से कुछ डिसीज़न गलत मत लो। लड़की को भी मैं, मैं यही बोलूँगी कि आजकल बहुत ज़्यादा केस निकल रहा है, बहुत ज़्यादा लड़कियों का रेप हो रहा है, शोषण हो रहा है, फलाना ढिमकाना, तो प्लीज़ उन सब चीज़ों से बच के रहो आप। ज़िंदगी बहुत बड़ी है, बहुत बहुत कोमल ज़िंदगी है, बस यही कहना चाहूँगी और कुछ नहीं।
आपको क्या लगता है कि उस लड़की को झांसा दिया गया, पैसा वगैरह भी लिया गया होगा, जो एनजीओ एनजीओ के लोग शादी करवाएं या गांव के लोग जो शादी करवाएं, उस लड़की से पैसा लिए होंगे?
अब अंदर की कहानी तो देखो मुझे भी नहीं पता और आप लोग को भी नहीं पता, बट जैसे मैं देख रही हूँ और जैसे लोग बोल रहे हैं वैसे मैं सुन रही हूँ कि झांसा में क्या किसी को कौन रखता है यार। जब तुमको प्यार करने का समझ है तो इतना भी समझ होना चाहिए नहीं कि तुम आगे वाले इंसान को पैसा क्यों दे रहे हो। तुम्हारे माँ बाप से बढ़ के है वो? नहीं ना, माँ बाप से बढ़ के कोई नहीं है ना, तो क्यों देना किसी को पैसा। और नौ लाख रुपए मायने रखता है यार, कौन किसको दे देगा आज के ज़माने में नौ लाख रुपए। अपना नौ रुपये नहीं देता कोई, ऑटो वाले को एक रुपये एक्स्ट्रा नहीं देता, नौ लाख रुपए मायने रखता है।
चलिए, तो ये नौ लाख रुपया जो है उसको तो ये बता रही है कि गलत है, गलत तरीके से दिया गया और गलत कह रही है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि अब क्या होगा? लड़की तो शादी हो गया, सोशल मीडिया पे वायरल हो गई, गणेश जो है वो फरार है, अब पूजा का क्या होगा?
क्या होगा, किसी का कुछ नहीं होगा, वो अपने घर में खुश रहे और लड़का अपने घर में खुश रहे। जहाँ पेरेंट्स शादी करवाएंगे लड़की की वहाँ वो खुश रहे, और जहाँ लड़के की फैमिली करवाएंगे शादी वो खुश रहे, बस और कुछ नहीं हो सकता। देखो क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है।
मतलब इस जबरन शादी से कोई फ़ायदा नहीं है,
क्या क्या फ़ायदा होगा? लड़की बोल रही है कि उसकी सास, मतलब सास नहीं मानेंगे, लड़के की माँ मानेंगे। जैसे पकड़ुआ शादी को सास ससुर नहीं बोला जाएगा, तो क्या माना जाएगा? कुछ नहीं माना जाएगा। शांति से अपने घर में रहो, अच्छे से खाओ। और बचपन है, बचपना है, गलती तो होती रहती है।
लेकिन अब तो बीस से इक्कीस का उम्र हो गया, अब बचपना तो नहीं है।
अरे प्यार तो पंद्रह साल पंद्रह साल की थी तब किया ना, <laughs> तो बचपना ही था।
अच्छा, क्या संदेश देंगे जूली राजपूत, जो भी प्रेम करते हैं या प्रेमी हो जो पागल हो जाते हैं, इस प्रकार का शादी कर लेते हैं, पैसे दे देते हैं?
देखो, मैं तो यही बोलूँगी कि प्यार खुद से करो, अपने माँ बाप से करो, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है इसमें। आए दिन केस मिल रहा है देखने को यार, ये कोई नया नहीं है, आए दिन मिल रहा है कि लड़की ने इसको ये पैसा दे दिया, लड़के ने ये कर दिया, बहुत कुछ मिल रहा है। तो प्लीज़ ऐसा कुछ मत करो और खुश रहो बस अपने पेरेंट्स के साथ और ख़ुद के साथ, बस यही बोलना चाहूँगी। और
अच्छा, नए साल में क्या धमाल हो रहा है? अभी शूटिंग चल रहा है, क्या धमाल हो रहा है?
नया साल में आपने देखा ही होगा टुनटुन जी के साथ गाना ट्रेंडिंग में है, तू तू लेके आई हम मुर्गी, हम लेके आई मुर्गा। <laughs>
चलिए, तो नए साल में मुर्गा मुर्गी का सॉन्ग जो है वो ट्रेंड कर रहा है टुनटुन जी के साथ। बाकी नए साल में क्या कहेंगी दर्शकों से?
कुछ नहीं कहेंगे, नया नया साल है, अच्छे से ज़िंदगी को लेके जाओ, अच्छे से खुश रहो, मस्त रहो, अच्छे से पैसा कमाओ यार, पैसा रहेगा तो प्यार है, हर चीज़ है।
चलिए, तो ये हमारे साथ जूली राजपूत थी जिन्होंने बताया कि पूजा सही है या गणेश सही है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं पूजा, गणेश और जूली जी के बारे में कमेंट में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय बिहार।